इसराहिली जब जंगल में भटक रहे थे और आप इसे वेवस्ता विवरण आठ में देखेंगे मुझे ये कहनी पसंद है उन्होंने कहा तेरा परमेश्वर यहोवा उन 40 वर्षों से तुझे सारे जंगल के मारगों में से इसलिए ले आया है कि वो तुझे नम्र बनाए और तेरी परिक्षा करके ये जानने की तेरे मन में क्या क्या है और कि तू उसकी आग्याओं का पालन करेगा या नहीं आपके जीवन में भी परिक्षा के मौके आएंगे जब परमीश्वर जानना चाहेंगे आमीन मुझे ये प्यारा है जो विवस्ता विवरान आठ में दर्ज है शायद वो वचन तीन है उन्होंने का मैं चालीस वर्षों में तुझे सारे जंगल के मार्ग में से इसलिए लिया आया कि तुझे नमर बनाओं और तेरी परिक्षा लूई इसके बाद उन्होंने कहा तीरे वस्त्र पूराने न हुए और न तेरे पाओं फूले वो चालीस वर्षों तक चलते रहे पर उनके पाओं नहीं फूले और उनके वस्त्र पूराने नहीं हुए देखिए उन्हें एक भी नई पोशाक नहीं मिली चालीस वर्षों तक रही मिली इससे क्या सीख मिलती है आप आपको शायद वो सब न मिले जाप चाहते हैं, आपको इस वक्त ऐसी समस्या या ऐसी परिस्थिती मिले, जहां आप उस बहुतायत का अनुभव नहीं कर रहें, जिसका आप वादा चाहते हैं, पर परमीश्वर आपकी आवश्रक्ता है पूरी करेंगे, वो शायद उस तरह से नहीं हो जैसे आप चाहते हैं, वो शायद उस तरह से नहीं हो जैसे आप सोचते हैं, पर परमीश्वर आपकी आवश्रक्ता है, पूरी करेंगे, उनके लिए उन्हें आपकी कपड़ों को आलोकिक तरीके से अभिश्य करना पड़ें, बताए कितने लोग मेरी बात समझ रह हैं, और आप उसमें से बाहर आएंगे, आप उसमें से बाहर आएंगे, फिलिप यो, चार उन्नीस में एक वचन है, जो हम सभी को प्यारा है, और मेरा परमीश्वर भी अपने उस धन के अनुसार, जो महिमा सहित मसी येशु में है, तुमारी हर एक घटी को पूरा करेगा, पर आप भूल करते हैं, यदि आप यहां वहां से वचन चुनते हैं, ऐसा करके आप बाइबल से जो भी चाहे वो कहलवा सकते हैं, इसलिए हमेशा पहले और बात का वचन पढ़ने में समझधारी होती है, इसलिए यदि हम फिलिप यो चार पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि चाहे परमीश्वर के बंदों के साथ उग्रवादी किये गए हैं, और जब तक मैं यहां बात करूंगी वादू की और उसकी जो आद के लिए अपनी विरासत द्वारा उपलब्ध है, आप जोर शोर से चिलाएंगे और प्रसन नहोंगे और आनंद उठाएंगे, पर अब मैं एक मिनिट के लिए विशे बदलूंगे और आपको इसके बारे में थोड़ा बत सकता है, यह बीच किसी ऐसी को पूर्णता क्षमा करना हो सकता है, जिससे आप नफरत करते हो, पर आप जानते होते हैं कि परमीश्वर चाहते हैं आप वो करें और यदी आप पैसा करेंगी फिर आपको अपलब्धी मिलेगी और आप अपने जीवन में खुश होंगे, तो और हम आशा कर रहे होते हैं किसी दूसरी जवाब की, अपने जीवन में परमीश्वर की बहुतायत क्या पिक्षान न करें, यदि यदि आप उदेश्य पुर्वक्रित गया करने वाले हैं, देखा, मैंने कहा थाना कि चिलाना बंध हो जाएगा, मेरे लिए बहुत आसान होगा ऐसे विश्वां पर प्रचार करना, जिसे सुनकर सब चिलाएं और कहें, क्या बात है, बहुत भूब, बहुत मजा गया, बड़ी आथा ये, पर यदि मैं आपको सब नहीं बताऊंगी, तब मैं अपना काम ठीक से नहीं कर रही हूंगी, मुझे आपको अच्छी बुरी दोनों परिस्कृतियों के लिए तैयार करना है, फिलिप योच चार, हम इसमें थोड़ा और पढ़ेंगे ये आश्वस्त करने के लिए कि हमें संतुलित शिक्षा मिली, क्योंकि मैं तंग आजाती हूं जब लोग बीच में सही वचन निकालते हैं जिने सुनकर सब उत्साहित होते हैं पर वो उन्हें बाकी का वचन नहीं सुनाते, मेरा परमेश्वेर भी अपने उस दन के अनुसार जो मसी ये शुम है, तुमारे ये गटी को पुरा करेगा, ये बाकी का पढ़ते हैं, वचन चौदा किसे आरम करना ठीक होगा, फिलिप्यो चार चौदा, तो भी तुमने भला किया कि मेरे कलेश में मेरे सभागी हुए और ये फिलिप्यो तुम आप भी जानते हो कि सूसमाचार प्रचार के आरम में जब भी, जब मैंने मके दुनिया से कूच किया तब तुमें छोड़कर किसी मनली ने लेने देने के विशे में मेरी सहायता नहीं कि इसी प्रकार जब मैं थे सलूनी के में था तब भी तुमने मे मेरी घटी पूरी करने के लिए एक बार क्या वरन दो बार कुछ भेजा था ये नहीं कि मैं आपसे दान चाहता हूं परन्तु मैं ऐसा फल चाहता हूं जो तुमारे लाब के लिए बढ़ता जाया अशिशों की फसल जो तुमारे खाते में जमा हो रही है मेरे पास सब कुछ है पूर्ण भुकतान की राशी बरन बहुता यसे भी है जो वस्तुए तुमने इफव दितूस के हाथ से भेजी थी उन्हें पाकर मैं त्रिप्त हो गया हूं वो तो सुगंध और ग्रहन करने के योग्य बलीदान है जो परमीश्वर को भाता है और मेरा परमीश्वर भी अ आपको हर तरह के देने के बारे में उत्साइथ होना चाहिए जो परमीश्वर आपको देने को कहें चाहे हो समय हो पैसा हो या कुछ और हो या ख्षमा हो या जू भी हो क्योंकि यह नामुपीन है मेरा मतब एक अशिक्षित किसान भी यह जानता है कि बीच के बिना उसे चाहते थे कि मैं उन्हें कि शमा करूं विशिक मैंने उन्हें सालों पहले कि शमा किया था पर तब मुझे उन्हें पूर्णता शमा करना था और मेरी मामले में इसका यह अर्थ था कि परमीश्वर चाहते थे कि हम मेरे माता पिता को दक्षिन पुर्व मिसूरी से जहां वो मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि मैं अपने पिता की देखभाल नहीं करना चाहती थी, वो अन्याय लगता था, वो गलत लगता था, यह परमीश्वर नहीं हो सकते थे, यह शैतान था, मैंने आखिर में परमीश्वर की सुनी, और यह मेरे दौरा, यह जीवन में की, यह काय में तरक्की हुई और हम कहीं अधिक लोगों की मदद कर पाएं हैं, बहुत विशाल स्तर पर मैं आप से कुछ कहना चाहती हूं, कृपिया ऐसे समझ लिजे कि कभी भूलिए गामत परमीश्वर जब भी आप से कुछ बांगते हैं, वो इसलिए नहीं होता कि वो आप से क कुछ लेने चाहते हैं, उन्हें आपकी वस्तूओं के आवश्यक्ता नहीं है, यह बस समझ लिजे, परमीश्वर जरूरत मंदन नहीं है, यदि आप उन्हीं चड़ावा नहीं देंगे तो ऐसा नहीं है कि स्वर्ख की खिड़की बंद रहेगी, परमीश्वर हमसे जब भी कुछ मांगते हैं, वो केवल इसलिए होता है, ताकि हमें उस अवस्ता में लाएं, जहां हम वो अधिका अधिक स्विकार कर सके, जो हमें वो देना चाहते हैं. और मैं यह बहाना सुन सुन कर ठक गई हूं, आप जानते हैं, यह प्रचारक हमें सा ऐसे ही कहते रहते हैं. आमीन. और केवल यही नहीं. हर कोई इस ताक में नहीं कि आप से कुछ हत्या लें, आपको दोनों पहलियों के बारे में सोचना चाहिए. एक कहानी, सुनिये जो मुझे दिल्चस्प लगती है, एक स्थरी ने मुझसे कहा, मैं आपको एक कहानी बताना चाहती हूं, लगभग. तीन साल पहले की बात है, पर मीश्वय ने मुझसे आपकी सेवकाई के सभभागी बनने के लिए कहा, मैं बहुत समय से आपका प्रोग्राम देख रही हूं, और मुझे सच मुझ ऐसी अनुभवती हूई कि मैं आपकी मदद करूं, सेवकाई की सभभागी बनूं, उसने आगी कहा, पर मैंने वो नहीं किया, उसने कहा, मैं इसका कारान नहीं चानती, ऐसा नहीं कि मेरे बास पैसे की कमी है, ऐसा नहीं कि मैं करना नहीं चाहती, मुझे आपसे प्रीम है, और आप जो भी करते वो अच्छा लगता है, बस मैं सहब आगी नहीं बनी, उसने आगे कहा, एक दो साल बीद कया और मैं अभी भी वो नहीं कर रही, आचानक ऐसा हुआ कि मुझे आपकी शीक्षा से कोई लाब मिलना बंद हो गया, उसने आगे कहा, मैंने सूचा परमिश्वर आखरे जॉइस में क्या खरावी है, अम सच मुझ कए बार ऐसा करते हैं, आखरे जॉइस में क्या खरावी है, क्या उनके जीवन में कोई भाप है, अब उन पर पहले कि आशा मत करो, इसलिए यदि यदि आप किसी गिर्जे में जाते हैं और आपको वहां जाते हुए लगभग चार या पांच वर्श हो गया और आप उसे अपना गिर्जा बुलाते हैं और पादरी हर सब्ता आपके सामने दिल उडेलता है, वो आपके बीमार होने पर आपक करता है, वो आपको और आपके संबंधियों को मिलने आता है और आप अस्पताल में होते हैं वो आपके परिवार से मिलने आता है, बबब तीस मा देता है, आवश्यक्ता होने पहर अंतिम संस्कार करता है मेरा मतलब बहर वार आपके साथ होता है, आप गिर्जे में सेवा न जाने पर क्योंकि आप अपनी गाड़ी पार्किंग से निकालना चाहते हैं, इस बात की परवा किये बगेर कि आप बहुत से लोगों की शान्तिभं कर रहे हैं, और फिर भी आप सोचते हैं, आप के जीवन में कुछ काम क्यों नहीं हो रहा हैं, आप हमाई के वल ग्राहन करना नहीं कर रही है, अमें सच मुझोने लगती है, घबराहत पैसों की बात सुनकर, इसलिए मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम पहले ही चड़ावा दे चुके हैं, मैं आप से दुबारा नहीं लीने वाली मैं जानती हुआ आप मुझसे ये सवाल पूछना चाहते होंगे मुझे दश्मानज देना पसंद है जाएस पर मेरे पती ये का विश्वासी और मुझे देने नहीं देते हाँ ठीक है आपको अपने घर में युदा आरम करने की ज़रूरत नहीं देने का कोई तरीका ढूंडिये अपने समय दीचिए आपको बत्ता तो मिलता होगा उसका दश्मानज दीची लोगों के लिए कुछ कीजी जो भी आप कर सकते हैं पर कुछ ना करने के लिए कभी भी बहाना मत बनाई आमें उसके बार में सोचना बन कीजिए जो आप नहीं कर सकते हैं और ऐसा कुछ ढूंडिये जो कर सकते हैं आललुया और यदि आपके वल इतना करेंगे की अब जान भुचकर अवग्या नहीं करेंगे दरसल मुझे यकीन है कि मेरे जीवन में भी कुछ ऐसे पहलू होंगे जिनके बारे में मैं अंजाने में आगया पालन नहीं कर रही पर जब परमीशवर अउगत कराते हैं तब मैं जवाब दे होती हूँ इसलिए जब आप उस अवग्या पीछा छूड़ा आतächst के बारे में जानते हैं और आपको यह नहीं कहना चाहिए पर मीशवर अच्यास करने को काहा थापि यह बहुत कठीने में नहीं कर सकता, यह सच नहीं है अब लिइंश कर आपकां आप ऊपना जाये मनकदर्शन के अनुसार, जाये वो personality, जाये वो जव किसी भी मदद से हो सकता है, जाये वो चछे मारक दर्शनiosa, मूस्ति भी जो त्षप किसी बीरता हो सकता है, जाये वो समय में जाये एच साह पैसा है, जो किसी जो ऐव शृत को स्कवा ये किस अी jurored deav और वो प्लबदी के बार में वचन सुनकर चिलाएगा और उत्सा से कूदेगा और घर लोडते समय गाडी में पूरा रास्ता लड़ते रहेगा बस कीजिए ये इस बचकानी बख्वास से तंग आ गये हैं हमारे पास त्वल होना चाहिए और हमें समझना है कि परमिश्वर मजाग नहीं कर रहे हैं यदि आप वो कनारम करेंगे जो परमिश्वर आपसे करने को कहें तो मेरे बात याद रखे कि आपके पास लगुद वारा खरीद अधिकार होगा परमिश्वर की उपस्तिति में रहन है मैं ना सुनने वाला नहीं हूँ क्योंकि परमिश्वर कोई मनुश्य नहीं है जो वो जूट बोलेंगे पर मैं उन लोगों से परेशान हूँ जो सब मुफ्त में चाहते हैं आज हमारी पूरी दुनिया ऐसे लोगों से भरी है जिसमें अधिकार की भावना होती है आपको मुझे ये देना है कोई भी किसी का देन्दार नहीं मला की सच मुझ बढ़िया है सारे दश्मान भंडार से ले आओ कि मेरे भावन में भोजन वस्तु रहे और सेनाओं का यहोवा ये कहता है कि मैं आकाश के जरोखे तुम्हारे लिए खोल कर तुम्हारे ओपर अप्रमपा राशिष की वर्शा करता हूं कि नहीं आप शायद कहें कुछ लोग मुझे घूर कर देख रहे हैं कि मैं आप सिक सवाल पूछती हूं आप परमीश्वर को अपना दस प्रतिश्यत दे कर देखना चाहेंगी कि परमीश्वर बाकी नभ्पे प्रतिश्यत को ऐसी आशिष देते हैं कि वो आपकी हर आवश्यक्ता को पूरा करता है या आप द श्मान्श न देकर शैतान को पू कि दुनिया की लाखो लोगों कि वह भी मिलता है यह सच है कि मैं किवल यहां बैठे लोगों से बात नहीं कर रही है कि मैं विशेश रूप से बहाँ बैठे सब लोगों के लिए बात कर रही हूं मुझे खुश ही है कि मैं हर दिन आपके लिए होती हूं और आपके लिए बहुत आसान होता है कि अब अपना रिमोट का बटन दबाओ और हम हासिर होते हैं अमारे सब आगी और उन प्रोग्राम का मुल्य अद्या है जो आप देख रहे हैं और हम सारा काम करते हैं आपके वल सोचते पर मैं शवर की महीं माँ हो मुझे यह प्रोग्राम पसंद है मुझे इससे सच को मुझे भी आपकी मदद करने में प्रसन अता होती और मैं तब तक ही करती रहूंगी जब तक मेरी सांस चलती रहेगी पर मैं आपके लिए कह रही हूं आपको बिल्कुल उस तरह का मनुश्य नहीं बना चाहिए जो हर वक्त के वल लेते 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 रहे आपको अपने परिवार के साथ ऐसा नहीं करना है आपको अपने मीत्रों के साथ ऐसा नहीं करना आपको अपनी जीवन में देने में ऐसे सक्री हो बोखोश हुए पर मेरी अर्सुभब को दो चोटे बिसक्ट परAllEN बटर लगा अरखने की आदा थे इसलिए देव बच्ट हः और वन्होनने मेरे खने के लिए बिसक्ट पर garammin बटर लगाया और शरी गाद हमारे लिये नाशता मंगवायया और नजो, और उसके बाद हमाले नाष्ता मंगवाया और नाष्ता आने पर उन्होंने उससे अच्छी तरह मेस पर सजाया और कहा चल दी जल दी आओ तुम्हारा नाष्ता तेह यार हो उन्होंने मेरे लिए कुरसी बाहर की ची बैठने मेरी मदद की फिर मैं चौक गई उन्होंन उन्होंने आकर उस पर से जक्कन उठाया लोग कहते है खाने का अनंद लीचिये पर डेव ने मुझे हसा निकलेगा मोटी मत हो ना जानते हो दिवास सुबर मुझे पर तीन बार गले लगा कर कह चुके हैं कि मुझे तुम सिप्रीम है और उन्हें मुझे बगर्व है इस तरह मैं उनके लिए कुछ करते हैं और वो मेरे लिए कुछ करते हैं जानते हो जब वो ऐसा वहार करते हैं फिर मुझे बुरा नहीं जब वो घर जाकर गॉल्फ खेलने चले जाते हैं, पर देखिए, इसका दो दरफा होना ज़रूरी होता है, केवल लेने वाला न बनने, बेशक परमीश्वर आपके पूर्ती करता हैं, और वो सच मुझ चाहते हैं कि आप आशा पूर्वक उसकी प्रतिक्षा करें, उस फसल के जो वो आपको दीना चाहते हैं, जो ये, जो ये कहते हैं, मैं दश्मान्च में यकीन नहीं करता, वो पुराने नियमों के अधीन था, देखिए, आप सही हो सकते हैं, पर मेरे पास इसका भी जवाब है, यदि वो नियमों के अधीन दश्मान्च दे सकते थे, तो हमें मैंने कभी इस तरह से सोचा ही नहीं आमेन मैं आपको पूरी इमांदारी से कह सकती हूं मैं सच्छी दिल से कह सकती हूं एक तो ये की परमीश्वर ने जन्वरी में मेरे दिल में ये इच्छा डाली जिसे मैंने कुछ मांग दर्शकों को कहा परमीश्वर चाहते मैं फिर से देनी के बारे में सिखाऊं मैं देनी के बारे में स्यादा नहीं सिखाती और मैं इसका कारण बताथ में दरसल मेरी इसके लिए बहुत आलोचना की जाती है मुझे हमेशा कुछ लोग मिलते हैं जो कहते हैं आप केवल लोगों का पैसा हदियाना जाती हैं देखिए यदि आप गेरजे के पादरी होते ही तो परिस्तिती बिन्न होती है और आप लोगों को समझा सकते पाद टीवी पर ऐसा नहीं होता मैं यह सुनकर ठाग गई हूं कि क्या आप वैभव की प्रचारक हैं मैं घरीबी की प्रचारक तो नहीं हूं मैं यह भी नहीं जानती थी कि वैभव का प्रचारा कौन होता है क्या वो कोई ऐसा होता है जो यह प्रचार करता है कि परमिश्वर पको आशिश देना चाहता है देखिए मुझे इस पर विश्वास है मैं ठक गई हूँ लेबल और उन संकीन छेदों से जिन में लोग हमें डाल की कोशिश करते हैं मैं परमिश्वर की संतानू और अपने जीवन पर उनके बुलावे को कूरा करने की कोशिश करती हूँ मैं लोगों को ये बतान की कुशिश कर रही हूँ कि परमीश्वर अशुच देंगे और उन्हें उनकी समस्याओं से मुक्त करेंगे आमीन और उन्हों ने मुझे ये कहा, तुम लोगों पर अनुग्रा नहीं करोगी यदे तुम उनने देना नहीं सिखाओगी सो मैं आज यह इसलिए नहीं कर रही क्योंकि मेरा पसंदीदा काम है जिसे करने को मैंने चुनाव किया है मैं बल्कि आपको बताना चाहती हूं कि आप अपना नुकसान करते हैं यदि अब हर मुम्किन तरीका नहीं ढूंड़ते जिससे आप दे सकें परमेश्वर को लोगों को अपने परिवार को मित्रों को आपको दानी होना चाहिए परमेश्वर एक दानी है क्योंकि उन्होंने जगत से ऐसा अप्रेम किया कि उन्होंने दिया और हमें भी वही करना चाहिए हमें उगरता से दूसरे लोगों की मदद करनी है अब मैं समाप् करूंगी इस अंतिम बचन के साथ इब्रान यू तेरा पांच में क्या आप चिलाने को तयार है अधिया अधियान दीजिए तुम्हारा स्वभाव लोब रही थो अर्थात लालच धन लौपुपता लालच सांसारी क्वस्तूओं के लिए तरसनी से और तुम्हारे पास जो है उसी पर संतोष करो क्याकि उसने परमीश्वर ने आप ही कहा है मैं तुझे बिना साहरे कभी न छोड़ूंगा और ना कभी तुझे त्यागूंगा मैं तुझे बिना सहारे कभी न छोड़ूंगा और ना तज्वे कभी त्यागूंगा हो रुकियाई याभी समात नहीं हुआ नहीं छोड़ूंगा नहीं छोड़ूंगा नहीं छोड़ूंगा क्या आप ये समझे मैं आज कुरसी पर बैठे नहीं रह सकता मैं नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम्हें बिल्कुल असाहाई नहीं छोड़ूंगा, मैं तुम पर अपनी पकड बिल्कुल ढीली नहीं करूंगा, तुम आश्वस्तर हो, इसलिए जब शैतान कोशिश करें, तुम्हें परिशान करने, और ये कहने कि कि तुम्हें कोई नौकरी नहीं निलेगी। न तुम्हारे पास कभी पैसे होंगे। तुमने सब कुछ गवा दिया है। आप तुम क्या करने वाले हो। तुम नहीं शुरुआत करने के लिए बहुत बूड़े हो। आपको इबरान्यों तेरा पांच निकाल करना चाहिए। ये सुन शैतान। ध्यान से सुन। परमिश्वर मुझे कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। वो मुझे बिलकुर असाहाय नहीं छोडेंगे। वो मेरी मदद करेंगे। वो मुझे पर अपनी पकट धीली नहीं करेंगे। आमें। चलिए अब उठकर परमिश्वर किस्तुति कीचिए। हललुया। परमिश्वर आपको वो शक्ती दे रहे हैं जिसकी आपको आवश्चता है प्रभु की बाढ़ जोने वालों की शक्ती का नमीनिकरन होगा। मैं मसीह के द्वारा सभी कुछ कर सकता हूं जो मुझे शक्ती देते हैं। परमिश्वर आपके कुछ्टों के समय आपको दिलास साथें गैं आपको ऐसी कोई आवश्चता नहीं हो सकती जिसके परमिश्वर पूर्थी नहीं करेंगे। आपको परिपूर्णा होने के आवशक्ता नहीं है, पर आपको अपनी जीवन की हर जानी हुई अवग्या से छुटकारा पाना चाहिए. और आपको निश्चित करना चाहिए, कि आप वो सब बीच बो रहे हैं, जो परमेश्वर आपको बोने के लिए कहते हैं. जब आप ऐसा कर लेते हैं, आपको आक्रमक्ता से आश्चा करनी चाहिए, कि आपके साथ उस दिन कुछ भला होने वाला है, उस दिन आपके साथ. आमेन! जब भी परमेश्वर हमें देनी को कहते हैं, वो हमसे कभी कुछ लेनी की कोशिश नहीं कर रहे होतें, क्योंकि असल में सच यह है कि उन्हें हमारी वस्तों के आवशक्ता नहीं है. देना हमें इस थिती में लाता है, जहां हम स्विकार कर सकते हैं, अधिका अधिक वो जो परमेश्वर हमें देना चाहते हैं, फसल काटने के लिए बीच बुना आवशक होता है. मैं एक मिनिट में लौट कर आओंगे आपके लिए समापतिके वच्चन के साथ पर पहले वो जानका रिलीजिट जो हम आपको देना चाहते हैं. मेरी विचार से यह कहना ठीक होगा कि दुनिया में हम कंजूस बना सीखते हैं. जब हम परमीश्वर के राजे में काम करना और उनके तरीके से सीखना आरंब करते हैं, हम दानी बना सीखना आरंब करते हैं. देना बहुत बढ़िया बात है. परमीश्वर एक दानी है. मेरे विचाह से जब हम दिल से सही रुख लेते हैं, तब हम अन्यमोकों की अपिक्षा परमीश्वर की तरह अधिक होते हैं। दो कुरंतियों 9-6-7 के अनुसार जो थोड़ा बोता है, वो थोड़ा काटेगा भी, और जो बहुत बोता है, वो बहुत काटेगा। हर एक जन जैसा मन के ठाने वैसा ही दान करें, ना कुट-कुट के और न दबाव से, क्योंकि परमीश्वर हर्श से देने वाले से, जो दिल से देना चाहता है, प्रेम रखता है। परमीश्वर हरने के वाले है, चाहते हैं कि अमदेब बल्कि वो चाहते हैं, हम उनके जहरे पर मुसकान के साथे, अच्छे रुक्ये सागते, उन्होंने हमी जो सब्दिया है, उसके रिए कृतागिया हो कर दें, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जॉइस मायर मिनिस्ट्र परमीश्वर की आगया का पालन करें, जब वो आपको कुछ देनी को कहें, क्योंकि मैं फिर कहूंगी वो आपसे कुछ छीनने की कोशिश नहीं कर रहे, वो हमीश्या आपको देनी की कोशिश करते हैं, और आपको बहुत आयच से देना चाहते हैं, आपका दिन शुब आपको अंदाजा नहीं, हम आपके आभारी हैं, और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का, कि उनोंने इस विश्व व्यापी से काही को संभब बना, मिरकर हम भूकों को खिला रहे हैं, गरीबों को पहना रहे हैं, और कई देशों में सुसमाचार प जा रहे हैं, रिप्या हम से संपर्ख करें या विजिट करें jmmindia.org पर, आज ही अपनी प्रार्थना के अनुरोद बताने के लिए, हमारे साधरों के बारे में और जानकारी और चॉइस की सभाओं का शेडियूल जानने के लिए, और हमारे सहयोगी बन जाएं, दुनिया भ